हेलो प्यारे विद्यार्थियों, मैथ संजीव डेस्क वर्क 2023 के Model Paper 9 के Section B के क्वेश्चन नंबर 14, 15 और 16, इन तीन प्रश्नों का वीडियो Solution आपको मैं इस वीडियो में देने जा रहा हूं। ध्यानपूर्वक आप देखें, सवाल प्रत्येक 2 नंबर का रहेगा आपके Section B का। देखते हैं, एक ठोस एक अर्धगोले पर खड़े एक शंकु के आकार का है। कोई ठोस है वो अर्धगोले पर खड़े शंकु के आकार का है। अब देखिए, मैंने यहां पर एक अर्धगोला ले लिया है। ये वाला क्या है, हमारा अर्धगोला है, और इस अर्धगोले पर ये एक शंकु रखा हुआ है, ठीक है। और इस पूरे को क्या नाम दिया है, एक ठोस नाम दिया है। वापस पढ़ रहे हैं, एक ठोस एक अर्धगोले पर खड़े एक शंकु के आकार का है जिनकी त्रिज्याएं 1 सेंटीमीटर है। अब आप यहां पर ध्यान से देखो कि जो अर्धगोला है उसकी भी त्रिज्या r बराबर 1 सेंटीमीटर है, और इस अर्धगोले पर जो शंकु रखा हुआ है उसकी त्रिज्या भी r बराबर 1 सेंटीमीटर है। कहने का मतलब यह है कि अर्धगोले और शंकु दोनों की त्रिज्या समान है तथा शंकु की ऊंचाई उसकी त्रिज्या के बराबर है। और ये जो शंकु की ऊंचाई है जिसको हम h से लिखते हैं वो उसकी त्रिज्या के बराबर है, यानी h बराबर r है, यानी बराबर 1 सेंटीमीटर है, ठीक है। इस ठोस का आयतन पाई के पदों में ज्ञात कीजिए। अब देखो ये ठोस किन दो आकृतियों से मिलकर बना है। ये ठोस एक अर्धगोले और एक शंकु दोनों आकृतियों से मिलकर बना है, तो हमें दोनों आकृतियों का आयतन को प्लस करना पड़ेगा, तभी इस पूरे ठोस का आयतन निकल पाएगा। तो मैंने यहां पर लिखा हुआ है कि दिया है, क्या दिया है, अर्धगोले और शंकु की त्रिज्या दोनों त्रिज्या बराबर है और कितनी दी हुई है, 1 सेंटीमीटर दी हुई है। शंकु की ऊंचाई h भी r के बराबर दी हुई है, यानी 1 सेंटीमीटर दी हुई है। अतः ठोस का आयतन किस किस के आयतन के बराबर हो जाएगा, अर्धगोले का आयतन और शंकु का आयतन, दोनों का आयतन प्लस करेंगे तो पूरे ठोस का आयतन आ जाएगा। अब अर्धगोले का आयतन का सूत्र आपको याद रखना है, क्या होता है, 2/3 पाई आर क्यूब।
ये अर्धगोले का आयतन का सूत्र होता है। प्लस शंकु का आयतन क्या होता है, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच। ये शंकु के आयतन का सूत्र है। ये दोनों सूत्र आप याद कर लो, इंपॉर्टेंट है। अब कुछ कॉमन आ सकता है, देखो एक बटा तीन, एक बटा तीन दोनों के पास है तो यहाँ एक बटा तीन ले लेते हैं। पाई भी दोनों के पास है तो पाई भी कॉमन ले लेते हैं। आर यहाँ तीन बार है, आर यहाँ दो बार है, तो आर स्क्वायर भी कॉमन ले लेते हैं। तो क्या बच गया, देखो एक तो दो बच गया, पाई कॉमन आ ही गया, आर तीन बार में से दो बार बाहर आ गया तो एक बार ही रहेगा अंदर, और तीन है जो आ ही गया, प्लस एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर ये पूरा कॉमन आ गया तो क्या बच गया, एच। ठीक है, अब मान रख देंगे हम। देखो एक बटा तीन पाई के पदों में ज्ञात करना है तो पाई को तो रखिए, आर कितना है, त्रिज्या कितनी है दोनों की, एक सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर हम एक का स्क्वायर लिख देंगे और यहाँ दो इंटू are मतलब एक प्लस एच मतलब भी कितना है, एक ही है। ठीक है, तो एक बटा तीन पाई हो गया ये, क्योंकि एक का स्क्वायर इनसे मल्टीप्लाई होगा तो एक बटा तीन पाई हो जाएगा। अंदर क्या हो जाएगा, दो एक कम, दो प्लस एक कितना हो गया, एक बटा तीन पाई गुणा दो और एक तीन। अब क्या करेंगे, यहाँ पर जो कट रहा है उसको काट देंगे, तीन से तीन कट गया तो क्या आ गया पाई। अब आयतन पूछ रहा है तो आयतन क्या होता है, किसमें दिया हुआ है, सेंटीमीटर में, तो पाई घन सेंटीमीटर, यही हमारे क्या हो जाएंगे, आंसर हो जाएंगे। तो ये पाई के पदों में ठोस का आयतन निकल कर आ गया है। उम्मीद करता हूं कि आपको सॉल्यूशन बहुत अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए बारंबारता बंटन वाला क्वेश्चन है, करा है कि यदि निम्नलिखित बारंबारता बंटन का माध्य, माध्य आपको कितना दिया हुआ है, सात पॉइंट पांच दिया हुआ है, तो पी का मान पूछ रहा है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर x की वैल्यू ये दी हुई है और f की वैल्यू ये दी हुई है, तो आपको क्या करना है, एक टेबल बना लेनी है इस तरह की और यहाँ लिखना है एक्स आई और फिर x की जो भी वैल्यू है उनको अपन यहाँ पर रख देंगे। जैसे तीन पांच सात नौ ग्यारह तेरह, तो तीन पांच सात नौ ग्यारह तेरह। फिर f मतलब बारंबारता की टेबल बना लेनी है, एफ आई करके छह आठ पंद्रह पी आठ चार ये बना ली। अब X I F I, X I हमारे पास ये रहा, एफ आई ये रहा, तो एक्स आई एफ आई कैसे निकालेंगे, इन दोनों का गुणा कराएंगे, यानी तीन का गुणा किससे कराएंगे, छह से, तो कितना हो जाएगा, छह तीन अठारह हो जाएगा। ऐसे ही इनका गुणा कराएंगे, आठ पंजे कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, ऐसे ही पांच हो जाएगा। ठीक है, और इन दोनों का गुणा कराएंगे तो नाइन पी ये हो जाएगा, और इनका गुणा कराएंगे तो ग्यारह आठ अट्ठासी हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, तेरह चौक तेरह चौका कितना हो जाएगा, बावन। ओके, अब हम क्या करेंगे, अब हम इन सब का टोटल कर लेंगे, जिसको लिखेंगे हम सिग्मा एफ आई बराबर कितना हो रहा है, देखो छह और आठ चौदह, चौदह और पंद्रह उनतीस, उनतीस और आठ सैंतीस, सैंतीस और चार इकतालीस, इकतालीस प्लस का पी, क्योंकि पी अलग जुड़ेगा तो इकतालीस प्लस पी हो गया। इन दोनों में से देखो ये जो नाइन पी है ना, ये तो अलग ही जुड़ेगा तो नाइन पी लिख देते हैं, और अब यहाँ थोड़ा सा आएगा नहीं तो मैं इसको नीचे लिख देता हूँ, आपकी टेबल में आ जाएगा, मैं यहाँ पर नीचे लिख रहा हूँ sigma X I F I बराबर कितना हो जाएगा। देखो ये जो नाइन पी है ये तो ऐड नहीं होगा तो नाइन पी को तो अलग से लिख देंगे हम, बाकी को ऐड कर दीजिए आप। देखो आठ और पांच तेरह, तेरह और आठ इक्कीस और दो तेईस के तीन हासिल के कितने हो गए दो, दो हासिल के और एक ये तीन और चार सात, सात और आठ पंद्रह, पंद्रह और पांच बीस की जीरो हासिल के कितने हो गए दो, दो और एक की कितना हो गया तीन। तो ये हमारा आ गया तीन सौ तीन प्लस नाइन पी। अब देखो अब हमारा जो माध्य दिया हुआ है, यानी माध्य का फॉर्मूला क्या है, माध्य, तो माध्य बराबर फॉर्मूला क्या है, sigma X I F I बटा सिग्मा एफ आई, ठीक है, इसको सिग्मा पढ़ते हैं। अब देखो sigma X I F I की वैल्यू कितनी आई आपके पास, तीन सौ तीन प्लस का नाइन पी बटे सिग्मा एफ आई की वैल्यू कितनी है, इकतालीस प्लस का पी, और माध्य आपको कितना दिया हुआ है, सात पॉइंट पांच दिया हुआ है, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखो ये जो सात पॉइंट पांच है ये इकतालीस प्लस पी इधर आ जाएगा, इकतालीस प्लस का पी बराबर उधर कौन बच गया, तीन सौ तीन प्लस का नाइन पी। यहां तक क्लियर है। अब देखो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको। अब मल्टीप्लाई करोगे तो आप इसको सबसे पहले सात पॉइंट पांच को किससे मल्टीप्लाई करोगे, इकतालीस से, प्लस सात पॉइंट पांच को किससे गुणा करोगे, पी से, तो ये तो हो गया बराबर तीन सौ तीन प्लस का नाइन पी। अब आप यहाँ पर गुणा करो तो पिचहत्तर एकम पिचहत्तर के पांच हासिल के सात हो गए, और पिचहत्तर दूनी डेढ़ सौ, तीन सौ और सात तीन सौ सात। अब कितने अंक छोड़ के पॉइंट है, एक अंक, तो तीन सौ सात पॉइंट पांच इसका गुणा आ जाएगा। अब ये जो तीन सौ तीन है ना, इसको हम इधर ले आते हैं तो माइनस का तीन सौ तीन हो गया, बराबर उधर कौन बचा नौ पी, और ये जो सात ये सात पॉइंट पांच पी को हम इधर ले आएंगे तो माइनस का सात पॉइंट पांच पी। अब मुझे बताओ कितना, देखो तीन सौ सात पॉइंट पांच में से तीन सौ तीन गए तो चार पॉइंट पांच बचा, बराबर नौ में से साढ़े सात गया तो एक पॉइंट पांच पी बचा, ठीक है। तो P बराबर हमारे पास क्या आ गया, चार पॉइंट पांच बटा एक पॉइंट पांच। अब यहाँ क्या करेंगे, देखो पॉइंट से तो पॉइंट कैंसिल हो गया, तो कितना बन गया ये पैंतालीस बटा पंद्रह, और पंद्रह से पैंतालीस कितनी बार कटता है, तीन बार कटता है, तो तीन हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो जहां पर P दिया हुआ था यहां पर कितना है, तीन आंसर आ जाएगा। उम्मीद करता हूं कि इस क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन भी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और Section B के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। ये हमारा Section B का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सोलह, और इस वीडियो का भी लास्ट क्वेश्चन है। तो आइए इसको प्यार प्रेम से देख लेते हैं कि क्या कह रहा है। देखिए, एक पेटी में नब्बे डिस्क है जिन पर एक से नब्बे तक संख्याएं अंकित है। क्या है कि कोई पेटी है जिसमें टोटल नब्बे डिस्क है और सभी डिस्क पर एक से लेकर नब्बे तक संख्याएं यानी नंबर अंकित किए हुए हैं। यदि इस पेटी में से एक डिस्क यादृच्छा, यादृच्छा का मतलब है बिना देखे हुए निकाली जाती है, तो इसकी प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि इस डिस्क पर अंकित होगी। पहला क्वेश्चन पूछ रहा है दो अंकों की एक संख्या, दूसरे प्रश्न में पूछ रहा है एक पूर्ण वर्ग संख्या। तो कुछ थ्योरी है जो मैंने यहाँ पर लिख दी है, मैं आपको समझा देता हूं। देखो, एक से नब्बे तक कुल संख्याएं तो कितनी हो गई, नब्बे ही हो गई, है ना। अब एक से नब्बे तक कुल दो अंकों की संख्या है। अब देखो एक से नब्बे तक में कितनी संख्याएं होती है, नब्बे संख्याएं होती है। अब यहाँ बात दो अंकों की कर रहे हैं, तो एक से लेके और नौ तक में तो कितनी संख्या है, सिंगल संख्या है ना भाई, सिंगल अंक ही है। और फिर दस से लेके नब्बे तक में सब में डबल डबल अंक है, तो मतलब नौ संख्याएं घट जाएगी किसमें से, टोटल नब्बे संख्याएं, इसमें से एक अंक वाली नौ संख्याएं हैं, तो जो बची हुई है इक्यासी, ये इक्यासी संख्याएं क्या है, दो अंकों की है। सॉरी, ये ऊपर लिखो नब्बे माइनस नौ बराबर इक्यासी, ये ऊपर लिखो, यहां पर इसको मिटाओ। ओके, क्लियर यहाँ पर। अब एक से नब्बे तक निम्न पूर्ण वर्ग संख्याएं होगी। पूर्ण वर्ग संख्याएं, देखो पूर्ण वर्ग संख्याओं का क्या मतलब है कि ऐसी संख्याएं जिनका वर्गमूल लिया जा सकता हो। जैसे एक है, इसका वर्गमूल एक होगा, चार का वर्गमूल दो होगा, नौ का तीन होगा, चार सोलह का चार हो जाएगा, पच्चीस का पांच, छत्तीस का छह, उनचास का सात, चौसठ का आठ और इक्यासी का नौ। मतलब इन ये संख्याएं एक से नब्बे तक कुल संख्याओं में पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं जिनका वर्गमूल ले सकते हैं। तो कितनी है ये, ऐसी नौ है। तो अब हमने ये डाटा निकाल लिया। अब देखो ये पूछ रहा है कि प्रायिकता किसकी, तो देखो पहला क्वेश्चन, दो अंकों की एक संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता बताओ कितनी हो जाएगी। दो अंकों की कुल संख्याएं कितनी है, इक्यासी है, और कुल संख्याएं कितनी है नब्बे। नौ से काट दो, नौ नब्बे इक्यासी और नौ दस नब्बे, तो कितनी हो जाएगी भाई नौ बटा दस इसका आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है हमारा कि एक पूर्ण वर्ग संख्या ज्ञात करो। तो दूसरा क्वेश्चन, एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता। अब बताओ एक से लेकर नब्बे तक की संख्याओं में कुल नौ पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं, तो नौ तो लिख देंगे ऊपर, और कुल संख्याएं नब्बे है हमारे पास तो नब्बे लिख देंगे नीचे, तो नौ एकम नौ और नौ दस नब्बे, तो कितनी हो जाएगी भाई एक बटा दस। ये हमारे दूसरे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तो प्यारे विद्यार्थियों, इस वीडियो के तीनों प्रश्न के वीडियो सॉल्यूशन आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे, मैं ऐसी उम्मीद करता हूं। और यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें व चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं Model Paper 9 के सेक्शन सी के साथ में आगे के प्रश्नों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Okay, thank you, bye.